Hello Friends, मैं हूँ मोहित और स्वागत आपका Essentials of Medical Science में हमने अभी पिछली वीडियो में बात की थी Tracts of the Spinal Cord के बारे में Descending Tracts हमने पढ़ा था और Ascending Tracts अभी मैं बीच में छोड़ रहा हूँ क्योंकि Ascending Tracts जो है वो Functional Areas of Brain से Related है और Functional Areas पढ़ते पढ़ते हम एक एक Ascending Tracts को लेके चलेंगे ठीक है Functional Areas का क्या मतलब होता को हम आपको बताऊँगा उससे पहले हम स्टार्ट करेंगे Gyrus और Sulcus से क्या चीज़ होते है पहले कौन-कौन से Gyrus Sulcus हमारे लिए Important है उसके बाद हम Areas की बात करेंगे तो गाइस अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा के रखे तो चलिए स्टार्ट करते हैं Functional Areas of Brain से तो हमारे ब्रेन में दो चीज़ होते हैं एक होता है गायरस और एक होता है सलकस अगर आपको बेन का स्पेसिमेन मिले तो आपको क्या मिलेगा उसके अंदर बहुत सारे जो Cerebral Cortex है ना Cerebrum में उसके अंदर बहुत सारे FOLDS देखने को मिलेंगे इस तरह अजीब से FOLDS प्रेजेंट होते हैं उनको हम बोलते हैं गायरस और जो FOLDS के बीच में ग्रूव मिलेंगे मतलब गढ़्धा टाइप मिलेगा FOLDS के बीच में उसको हम बोलते हैं सलकस तो सलकस क्या है सलकस एक ग्रूव है जबकि गायरस क्या है गायरस हम बोलते हैं FOLDS को ठीक है तो ये दो चीज हमाएं हमें देखने को मिलती है brain के अंदर specimen में तो ये है हमारा brain वाला part जो नीचे आपको लोब दीख रही है सबसे पहले चार लोब होती है brain में frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe and temporal lobe जो आगे ये वाली जो lobe है इसे कहते है frontal lobe बीच में ये वाली जो lobe है इसे हम बोलेंगे क्या parietal lobe, पीछे जो ये वाला part है इसे बोलेंगे occipital lobe और ये जो नीचे वाला part है इसे बोलेंगे temporal lobe तो चार lobe है, आगे की तरह frontal lobe बीच में parietal lobe, पीछे occipital lobe और नीचे temporal lobe यह कौन सा सर्फेस देख रहा है हम, this is the superolateral surface, मैं यह आप लिख देता हूँ, यह superolateral surface है, lateral surface हम देख रहा है, brain का, superolateral surface of brain, तो सबसे पहले हम अलग-अलग sulcus की बात करते हैं, तो दो main sulcus हमें देखनी को मिलेंगे हमारे सेरी ब्रह में, एक होता है central sulcus और एक होता है lateral sulcus, एक होता है lateral sulcus, मैं पहले central sulcus बनाने जारहू हूँ, तो यह जो sulcus यह आप देख रहे हो, यह जो बीच से जा रहा हूँ, इसे हम बोलेंगे Central Sulcus, Straight नहीं होता, ऐसे घोम फिर के आता है, मैंने Straight बनाया है, और एक होता है Lateral Sulcus, तो यह जो मैंने बना रहा हूँ, यह क्या है? This is our Lateral Sulcus, तो एक होता है Central Sulcus और एक होता है इस तरह से Lateral Sulcus, तो दो Sulcus हमने देख लिए, एक Central और एक हो गया Sulcus, तो यह तो दो मैं थे इसके अलावा Central Sulcus के आगे, Central Sulcus के आगे जो Sulcus होगा उसे क्या बोलेंगे? Pre-Central Central से पहले है, तो Pre-Central और Central Sulcus के बाद जो Sulcus होगा उसे हम बोलेंगे Post-Central Sulcus तो चार Sulcus होगे एक Lateral Sulcus, एक Central Sulcus Central के आगे Pre-Central और Central के पीछे Post Central Sulcus तो यह Sulcus हो गए अब जो यह वाला पार्ट है Central Sulcus के आगे वाला पार्ट है यह है frontal lobe तो frontal lobe के अंदर दो Sulcus हमें देखने को मिलेंगे कौन-कौन से एक होगा Superior Frontal Sulcus और एक होगा Inferior Frontal Sulcus तो जो मैंने दो Red कलर में बनाएँ यह ऐसे नहीं present होते कि इतना ही होता है पूरी इस तरह से groove present होते हैं हुम फिर के बहुत ही भूल बुलाईया बनी होती है ठीक है brain को देखोगे तब लेकिन मैं इसको अपनी simplicity के लिए इस तरह से बना रहा हूँ तो frontal lobe के अंदर दो sulcus है एक होगा superior frontal sulcus और एक होगा inferior frontal sulcus superior frontal, inferior frontal अब जो central sulcus के पीछे वाली जो लोब है brain की इसे हम क्या बोलेंगे parital lobe और जो और पीछे चलेंगे तो यह वाली जो लोब है सबसे बीछे यह है occipital lobe parital को occipital से अलग कर रहा है तो parital occipital sulcus ठीक है अब चलते है temporal lobe में frontal देख लिए parital और occipital को अलग करने वाला देख लिया अब नीचे वाली जो लोब है temporal lobe इसमें अगर मैं बताऊ आँ आपको तो इसमें इसी तरह frontal की तरह इसमें भी दो sulcus होगी एक उपर की तरह और देख नीचे की तरह तो इसको क्या बोलेंगे temporal lobe में है तो superior temporal sulcus और नीचे वाला inferior temporal sulcus तो यह सारे sulcus हमने देख लिए इसके अलावा एक और sulcus होता है important जो यहां से जा रहा होता है पीछे से इसे हम बोलता है calcarine sulcus बहुत important है अब मैं इसकी naming करता हूँ एक एक करके सबका हम नाम देखते हैं जो सबसे बीच में था यह कौन सा था एक सबसे सेंटर में था तो इसको क्या बोला हमने इसको क्या बोलेंगे हम सुपीरियर फ्रेंटल sulcus और नीचे वाले को क्या बोलेंगे inferior frontal sulcus यह वाला कौन सा था शुरू में बताया था lateral sulcus ठीक है temporal lobe में चलें तो उपर वाले को क्या बोला था superior temporal sulcus और नीचे वाले को क्या बोला inferior temporal sulcus और जो यह पीछे की तरफ से यह sulcus आ रहा था बीच में इसे क्या बोल रहे था हैं calcarine sulcus और एक जो यह बच गया parietal और occipital lobe को अलग करते हुए इसको हमने क्या बोला था parieto occipital sulcus तो यह हमने सारे sulcus हमने अभी बात की है तो इतने सारे sulcus हमारे present होते हैं अब gyrus का है भई तो मैंने बोला था कि sulcus क्या है sulcus is the groove तो यह सब grooves है मतलब गड़े से present है अब folds को gyrus बोलते हैं तो दो sulcus के बीच में जो एक fold present होगा इसे हम gyrus बोलेंगे तो अब मैं अगर gyrus का नाम बता हूँ मैं लिखूंगा नहीं बस दो नाम लिखता हूँ central sulcus के और pre-central sulcus के बीच में जो gyrus है इसको हम बोलते हैं pre-central gyrus जी के ओपर circle कर रहा हूँ gyrus के लिए ठीक है और central sulcus और post-central sulcus के बीच में जो है उसे बोलते हैं post-central gyrus ठीक है इसी तरह superior frontal sinus के उपर वाला gyrus हो क्या बोलेंगे superior frontal gyrus अब superior और inferior के बीच में middle frontal gyrus और इसके नीचे inferior frontal gyrus तो तीन gyrus इदर होगे ठीक है इसी तरह temporal में चले superior temporal gyrus middle temporal gyrus और inferior temporal gyrus ठीक है और इसी तरह से gyrus यहाँ पीछे भी present होगे है बहुत सारे होते हैं सारे नाम मैंने नहीं लिखे हैं ठीक है sulcus और भी present होगे लेकिन यह हमारे main है जो हमें superior lateral surface of brain से देखने को मिलते हैं तो specimen देके पूछते भी है यह exam में central sulcus दिखाओ lateral sulcus दिखाओ superior frontal दिखाओ इस तरह से आप याद कर सकते हो कि frontal area में हमें दो main sulcus दिखेंगे superior frontal और inferior frontal temporal में दो दिखेंगे superior temporal और inferior temporal main central ढूंडो पहले और lateral ढूंडो central के आगे वाला pre-central हो जाएगा पीछे वाला post-central हो जाएगा तो यह होगे हमारे sulcus और गायर है अब दो important points की बात करते हैं पहला क्या कि जो हमारे central sulcus होता है इसको हम क्या बोलते हैं central sulcus is also known as sulcus of Ronaldo तो इसको also known as sulcus of Rolando यह Rolando है Rolando नहीं है ठीक है जबकि lateral sulcus का दुसरा नाम जो हम बोलते हैं वो बोलते हैं sylvian fissure तो lateral sulcus को sylvian fissure भी बोलते हैं और central sulcus को sulcus of Rolando भी बोलते हैं तो यह important points ते ठीक है अब मैं बताता हूं आपको areas of brain क्या होता है देखो अलग-अलग parts होके अलग-अलग gyrus होके अब इसी gyruses में क्या present होता है अलग-अलग areas के number रख रखे हैं अलग-अलग areas जो हैं जैसे यहां पर present होगे कुछ area कुछ areas यहां पर होगे तो उनका numbering के हम बात अभी करेंगे सबसे पहले मैं आपको बताओं तो एक broadman नाम का इनसान था तो broadman ने क्या किया जो areas present होगे brain में तो broadman ने divide कर दिया areas of brain को areas of brain into two types तो दो हिस्सों में बाट दिया broadman ने areas of brain को कौन-कौन से दो type अब सबसे पहला उसने बाटा क्या primary area एक तो उसने नाम दिया सौसिशन area टिक है और दूसरा उसने नाम दिया तो दो areas में बाटा एक बाटा primary area में और एकबाटा Association area में तो primary area की बात करें primary area क्या होता है जो भी information brain के पास आ रही है वो सबसे पहले किस area में जाए Installation कोई भी information जितनी भी sensation की information है, pain, temperature, हर को information सबसे पहले इस area में जाएगी, ठीक है, pain हुआ, temperature हुआ, किसी भी चीज़ की sensation कहा जाएगी, सबसे पहले brain के अंदर, primary area में जाएगी, तो primary area क्या है, whatever information, whatever information coming to brain, will first come to this area, तो सबसे पहले वो इस area के अंदर आएगी, कौन से area में, primary area में, तो क्या बोलेंगे हम primary area को, primary area का function क्या हो जाएगा, तो primary area का function क्या होता है, perception of, perceive कर रहा है, मतलब receive कर रहा है, तो क्या बोलेंगे, इसका function क्या है, perception of sensation, तो sensation को perceive या receive करने का काम होता है, primary area का, तो association area, नाम में association है, मतलब कि जो information आई है, तो भई उसको understand भी तो करना पड़ेगा कि वो है क्या चीज, तो आई तो यहाँ पर है, लेकिन उसको understand करने का काम कौन करेगा? तो association area क्या करता है? यह understand करने में लब करता है, understand the sensation, तो इसका function की बात करें, association area का function क्या हो जाएगा इससाब से? इसका function हो जाता है, interpretation, तो यह interpret करता है कि वही क्या information है, तो interpretation of sensation, और interpretation और perceived तो इसने कर दिया, अब motor area क्या, अब आगे बचावा काम तो motor area का है, तो motor जो भी movement होगे रख राने होगी, वो वो कराएगा, तो एक primary area होता है, जो की sensation को perceive करता है, और एक association area है, जो की interpret करता है, क्या sensation आई है, उसको understand करने में लब करता है, तो यह दो main areas मिलेंगे हमको primary area, association area, हर area जो plane में मैं बताऊँ आपको, उसका primary area भी होगा, उसका association area भी होगा, तो एक point यहाँ पर हम लिखते है, every area will have a primary, हर एक area का primary area भी होगा and a association ठीक है, primary area भी होगा और association area भी होगा, अब मैं आपको अलग-अलग primary association area बताता हूँ, ठीक है सब sensation पहले इसमें आएंगी, primary area है अगर इसका association area आप मैं देखूँ, sensory का association area तो वो present होता है इधर, यहाँ पर present होता है area number 5 और area number 7 तो 312 क्या है, अलग-पेटर में लिखता हूँ, तो area number 312, यह area number 312 यह क्या है, area number 312 इसको हम बोलते हैं, primary sensory area, मतलब यह एक primary area है, तो यहाँ पर perception of sensation होगा, जबकि area number 57 पर क्या होगा, इसे हम बोलते हैं, क्या है, association area, इस sequence में होता है, उपर 3 होता है, नीचे 1 होता है, फिर नीचे 2 होता है, इसलिए 312 ऐसे लिखते हैं इसको, तो sensory association area जो होगा 5-7, मतलब सारी sensation आएंगी पहले 312 में, फिर sensation को जो understand करने का काम है, वो 5 और 7 area करेंगी, यहाँ पर present होता है, अब अगर मैं बात करूँ, और जो देखने में जो help करेगा, तो यहाँ पर present होता है area number 17, 18 and 19, तो 17, 18 and 19, यहाँ लिखता हूँ area number, तो area number 17 जो है, वो क्या है, primary visual area, primary visual area है, primary का मतलब क्या है, primary area मतलब यहाँ, यहाँ, कोई भी हम जो देखेंगे, वो चीज़ की sensation पहले यहाँ जाएगी, primary visual area, यहाँ जाएगी, प्राइमरी visual area, यहाँ पर 17 में, जबकि दो area बचके area 18 और 19, तो area 18 और 19 में क्या होता है, इनको हम बोलते है, visual association area, मतलब यहाँ पर association होगा, देखो मैंने बोला था हर एक area का एक visual area भी होगा, मतलब एक primary area भी होगा और एक association area भी होगा, देखो यहाँ पर जो sensory वाला जो था, sensory वाले का primary area था 312 और उसका association area था 57, इसी तरह visual वाले का primary area है area number 17 और association area है area number 18 और 19, तो हमने दो areas की हमने आपर बात कर लिए, एक visual area की और एक sensory area की, अब next जो है, वो है, य area number 41 और 42, कौन सा है ये, superior temporal gyrus है, ठीक है, तो यहाँ present होता है area number 41, 42, area 41, 42, कहां present है temporal lobe में, temporal lobe हमारे को कहां help करती है, उसमें, सुनने में help करती है, तो area 41, 42 है primary auditory area, यहाँ पर कोई भी चीज सुनेंगे, उसकी auditory, मतलब कोई भी चीज सुन रहे है, उसकी information हो यहाँ auditory area, इसके अलावा और areas के बाद करें, अब यहाँ जो है, इसके थोड़ा सा पीछे इधर present होता है area number 22, तो area 22 क्या है, area 22 is the vernix area, इसको हम vernix area बोलते है, या फिर हम इसको क्या बोलते है, sensory speech area, इसका मतलब क्या हुआ, कि माल लो area 41, 42, area 41, देखो फर्निक्स area बोलते है, area number 22, यह वाला जो area में लिखा है, तो 41, 42 primary auditory area, मतलब कोई भी चीज हम सुनेंगे, उसकी sensation यहाँ जाएगी, मतलब अगर यह damage हो गया, तो हमें कुछ सुनाई नहीं देगा, लेकिन अगर area 22 damage हो गया, तो 22 तो क्या है, sensory speech area, मतलब कोई कुछ बोल रहा है, तो उसको understand करने में एलब करेगा, मतलब कि, यह association हो ग understanding वाला area तो खराब हो गया, अगर 22 खराब हो जाता है, तो यह हो गया, सुनने वाली चीज, अब next हम चलते है, area number 44, 45 पे, तो यहाँ present होते है, हमारे area number 44, 45, frontal area, frontal lobe के अंदर present होते है, area number 44, 45, इसको हम बोलते है, ब्रोकाज area, तो area number 44, 45, कौन से area है, ब्रोकाज area, ब्रोकाज area मतलब, इसको दूसरा नाम इसका क्या होगा, मोटर स्पीच area, कुछ भी हम बोलेंगे, तो वो इस वी से बोलेंगे, तो मोटर स्पीच area क्या है, area number 44, 45, ब्रोकाज area, अब कोई चीज सुनके बोलेंगे न, तो इस वज़े से 44, 45, 22 में connection होता है, ठी फिर उस हिसाब से जवाब देते हैं, वो इसी वज़े से होता है, अब इसको छोड़ो, other areas की बात करते हैं पहले, तो other areas जो बच गए अब, उनकी एकर करके बात करें, तो area number आता है 4, यहाँ पर present होता है area number 4, precentral gyrus के अंदर, तो area 4 क्या है, area 4 होता है, primary motor area, area 4 होता है, primary motor area मतलब यह initiation of movement में help करोगा, initiation of movement, motor area ना, primary motor area है, area number 4, उसके बाद 6 और 8 की बात करें, यहाँ पर present होता है area number 6 और area number 8, तो 6 और 8 यहाँ present है, frontal lobe के अंदर, तो area 6 और 8 जो है, इसको हम क्या बोलते है, pre motor area, क्या बोलते हैं, pre motor area, क्योंकि देखो, primary motor area 4 था, उसके आगे present है 6 और 8 तो, इसको बोलते है pre motor area, और यह initiation में help कर रहा था, मतलब initiative तो कर देगा, लेकिन भई, करना क्या है, कैसे करना है, यह कौन बताएगा, pre motor area, तो pre motor area, execution of movement में help करता है, execution of movements में help करेगा, area number 6 and 8, उसके अलावा, चार area और इदर present होते हैं, 9, 10, 11, और 12 होता है, इदर, medial side में, अंदर की तरफ होता है, इदर से निदेखे रहा, superolateral surface है न, तो 12 होता है अंदर की तरफ, तो 9, 10, 11 और 12, इनको क्या बोलते हैं, इसका जो काम है, वो होता है, intelligence, memory, ego and self-respect, तो इसका काम क्या होता है, हमारी intelligence जो है, वो इसपे based होती है, intelligence हम जो भी आद करते हैं, वो इससे related होता है, intelligence, memory, ego, हमारी ego इसपे related होती है, self-respect भी यहां से आती है हमारी, ठीक है, तो basically बात करें, तो एक तरह से कह सकते हैं, social behavior में, जो हमारा social behavior maintain करता है, वो यह वाला area होता है, area number 9, 10, 11, 12, तो intelligence, memory, ego, और self-respect, ठीक है, यह चार्चिस याद रखने हैं इसमें, तो यह हमने अलग-अलग areas की बात करी, अब इस video को यहीं खतम करते हैं, बहुत लंबी होगी है, अगली video में हम एक एक area को अलग-अलग पढ़ेंगे, ठीक है, कैसे क्या जाता है, tracks, अब ascending track कहीं काम आएंगे, क्योंकि वह sensation को उपर लेके जाएंगे, तो ascending tracks की भी बात करेंगे, एक एक करके, तो अगर आपको video अच्छी लगी हो, तो please like करना, ज्यादा ज्यादा शेयर कर देना, और इस channel को subscribe जरूर कर देना, thank you so much.